नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG ACADEMY A2Z में। जी हाँ दोस्तों, बात करें गणित शिक्षा शास्त्र में practice set नंबर जो आठ है, इसके पहले सेवन practice set जो है मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ। topic वाइज इसको कवर करवा रहे हैं। इस topic पर बात करें गणित में मूल्यांकन, गणित में मूल्यांकन या फिर गणित में मूल्यांकन का योगदान क्या है, इस प्रकार से topic आपको मिल सकते हैं। गणित में मूल्यांकन किस प्रकार से होगा ये topic होता है, इसमें किस प्रकार से अभी तक प्रश्न पूछे गए हैं, किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, वो सब क्वेश्चन इसमें मैंने इंक्लूड किए हैं। जो पिछले साल में पूछे गए हैं वो भी क्वेश्चन मैंने इसमें जोड़े हुए हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो में अंत तक बने रहिए और वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और किसी प्रकार के सवाल हो तो वो भी कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उस क्वेश्चन का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताइए। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ उसका बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो डलेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। इसमें क्वेश्चन वो क्वेश्चन में इंक्लूड किया चाहे वो सीटेट पूछेगा हो, MPTET हो, UPTET हो, CGTET हो, REET हो, बिहार टेट हो, हर एक स्टेट वाइज हो या फिर KVS NVS, सभी सभी में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ज़्यादातर वो क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं। क्वेश्चन दिया है, विकास छप्पन विद्यार्थियों की कक्षा को गणित पढ़ाता है। उसका यह विश्वास है कि यदि परीक्षा के तुरंत बाद प्रतिपुष्टि मतलब फीडबैक दी जाए तो वह प्रभावी होती है। वह दस अंकों की एक छोटी कक्षा परीक्षा का आयोजन करता है। प्रभावी तरीके से प्रतिपुष्टि फीडबैक देने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? यानी कहने का मतलब है कि एक विकास नाम का क्या है शिक्षक है, वो छप्पन विद्यार्थियों की एक कक्षा में पढ़ा रहा है, उसने दस अंकों की एक क्या है परीक्षा आयोजित की है, उसकी प्रतिपुष्टि के हिसाब से सही क्या होगा, सबसे अच्छा तरीके से कौन सा प्रभावी होगा, प्रतिपुष्टि की सबसे अच्छा तरीका कौन सा होगा ये, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है सीटेट में लंबे लंबे ही पूछे जाते हैं। MPTET की बात करूँ चाहे सीटेट की, CGTET की, REET की, बिहार टेट, हर एक परीक्षाओं में एक जैसे ही क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। पहला हुआ है पूरी कक्षा के लिए चर्चा का आयोजन कर सकता है कि वे किन तरीकों से अपने उत्तरों पर पहुंचे और सही उत्तर पर पहुंचने की प्रभावी युक्ति कौन सी है, या फिर या यह है वह यादृच्छिक रूप, रूप से किसी भी एक कॉपी का चयन करके और बोर्ड की सहायता से उस कॉपी में उत्तर प्राप्त करने की विधि पर चर्चा करे। वह विद्यार्थियों को एक दूसरे के उत्तरों की जांच करने दे। वह प्रत्येक सवाल के हल को बोर्ड पर समझाए और विद्यार्थियों से कहे कि वे स्वयं अपने उत्तरों की जांच करें। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? चौथा इसका सही जवाब हो जाएगा। सबसे अच्छी प्रतिपुष्टि यही होती है। आपने देखा होगा जनरली एक शिक्षक होता है, कुछ क्वेश्चन करवाता है, बुक के कुछ क्वेश्चन समझाता है, तो इसके बाद में एक क्वेश्चन जो भी शिक्षक यदि दस छात्र हैं, दस लोगों की कॉपी चेक करना है तो, तो पूरा एक घंटा उसी में ही निकल जाएगा उसका। उससे अच्छा है कि दस मिनट में उसको कंप्लीट कर दे, पाँच मिनट में कंप्लीट कर सकता है। पूरे जितने भी क्वेश्चन होंगे दस क्वेश्चन, वो एक एक करके बोर्ड पर सभी समझा देंगे और छात्रों से कहेंगे वो अपने उत्तर जाँचें। तो इसका सही जवाब हो जाएगा चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ मूल्यांकन किया जा किया जाता है। कैसे किया जाता है मूल्यांकन? उपलब्धि की जांच करने के लिए। मूल्यांकन क्यों किया जाता है? उपलब्धि की जांच करने के लिए, अस्पष्ट अवधारणाओं का पता लगाने के लिए, कक्षा में प्रोन्नति के लिए, प्रतियोगिता की भावना जागृत करने के लिए। तो चौथा तो हो ही नहीं सकता, कभी भी आपको जो है प्रतियोगिता की भावना नहीं करना, कक्षा में प्रोन्नत नहीं करना है आपको, ठीक है। और अवधारणाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है निदानात्मक परीक्षण, मूल्यांकन नहीं किया जाता। मूल्यांकन जो किया जाता है वो उपलब्धि की जांच के लिए किया जाता है कि कितना उपलब्धि किया है, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा। ये सभी के सभी क्वेश्चन जो है किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आपको मिलेंगे जो कि अभी तक किसी परीक्षा में पूछे नहीं गए लेकिन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में बच्चे के मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य है। यदि आप कक्षा में बच्चे का मूल्यांकन कर रहे हैं तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ाने बढ़े, बच्चों के तुलनात्मक प्रवीण प्रवीणता की जानकारी शिक्षक को प्राप्त प्राप्त या फिर बच्चों को विषय ज्ञान में समझ बढ़े, बच्चे कक्षा में नियमित रहें। तो क्या है मुख्य उद्देश्य क्या है यदि आप कक्षा में बच्चे का मूल्यांकन का है तो इसलिए कर रहे हैं बच्चों के तुलनात्मक प्रवीणता की जानकारी शिक्षक को प्राप्त हो, मतलब शिक्षक को जानकारी प्राप्त हो कि कुछ जो छात्र हैं, कौन से छात्र कितने कमज़ोर हैं वो कितने आगे हैं, जो कमज़ोर हैं तो उनकी कमज़ोरी क्या है, इसी इसीलिए तो मूल्यांकन करते हैं, तो ये शिक्षक को प्राप्त हो इसीलिए इसका मूल्यांकन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल्यांकन के कितने सोपान होते हैं? तो कितने होते हैं? दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं या फिर पाँच होते हैं। तो मूल्यांकन के कितने सोपान होते हैं? तीन होते हैं। जो क्वेश्चन इतना ज़्यादा रिपीट हुआ, सी टेट में भी पूछा गया, बिहार टेट में, सी जे टेट में, के वी एस में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2018 में, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए और इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद में एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, गणित मूल्यांकन में कौन सा पद शामिल है? गणित मूल्यांकन में कौन सा पद शामिल है? उद्देश्य, अधिगम अनुभव या फिर मूल्यांकन या फिर उपरोक्त सभी। तो अभी इसके पहले क्वेश्चन पूछा है कितने सोपान हैं, सेम टू सेम क्वेश्चन यही है, कितने मूल्यांकन में कौन से पद शामिल हैं, सोपान कह लो या फिर पद कह लो एक ही है। तो कितने बताया मैंने, तीन बताया था, ठीक है। उद्देश्य होता है, अधिगम अनुभव होता है और मूल्यांकन होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी हो जाएगा। तो क्वेश्चन किसी भी प्रकार से घुमा फिरा के पूछे जाएंगे, आपको बिल्कुल थोड़ा सा सोचना है कि पूछ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। तो उसमें क्या सोपान पूछे तो इसमें पद, सोपान और पद एक ही होता है, नहीं कितने चरण होते हैं। तो ठीक है, कितने चरण होते हैं? तीन होते हैं। उद्देश्य होता है, अधिगम अनुभव होता है और लास्ट में होता है मूल्यांकन, ठीक है। तो इस प्रकार से कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैलजा विभिन्न तरीकों से संख्या को व्यक्त कर सकती है। उदाहरण के लिए कि चार बराबर दो प्लस दो अथवा चार बराबर एक प्लस तीन आदि, वह संख्या की किस विकासात्मक अवस्था पर है? गुणनखंडी अवस्था पर है या फिर संक्रिया अवस्था पर है या फिर परिणामात्मक अवस्था पर है या फिर विभाजनात्मक अवस्था पर है। तो जब इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए कि जो क्वेश्चन हो उसका जो यदि जोड़ का पूछा गया है तो उसमें किसी प्रकार से यदि आप बात करो तीन प्लस पाँच कितना होता है, आठ होता है, फिर पाँच प्लस तीन कितना होता है, आठ होता है, तो वो क्या होता है, संक्रियात्मक अवस्था होता है कि वो संक्रिया करना जानती है कि किस तरह से उसका योग हुआ है या फिर गुणा हुआ है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामिति पाठ के लिए आकलन निर्देश होंगे। यदि आप कक्षा चार की बात करें उसमें बिंदु और रेखा जो दिया हुआ है ज्यामिति पाठ के लिए आकलन निर्देश होंगे। क्या निर्देश होंगे? परिशुद्ध रूप से सेंटीमीटर और इंच में रेखाखंड को माप सकता है और रेखाखंड के अंतःबिंदुओं को चिन्हित कर सकता है, या फिर रेखा किरण और रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है, रेखा और रेखाखंड में अंतर कर सकता है, बिंदु चिन्ह चिन्हित कर सकता है, दी गई लंबाई के अनुसार परिशुद्ध रूप से रेखाखंड खींच सकता है, या फिर सेंटीमीटर और इंचों में रेखा को परिशुद्ध रूप से परिशुद्ध रूप से रूप से माप सकता है, रेखा का नाम बता सकता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? दूसरा इसका सही होगा। रेखा, किरण और रेखा खंड में अंतर कर सकता है, उन्हें सही परिभाषित कर सकता है। कक्षा चार में यही होता है सिलेबस में। इसमें मुख्य रूप से कक्षा चार में यह नहीं होता है कि कितनी सेंटीमीटर की लंबाई होगी, कितनी चौड़ाई होगी, ये कक्षा छः के बाद में आपको दिया होता है। यदि आप गणित देखेंगे पूरे बिल्कुल बेसिक से एक एक क्लास की यदि आप गणित देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कीजिए कमेंट, उसके लिए कोशिश करूंगा कि बिल्कुल शॉर्ट में आप लोगों को क्लास चार से लेकर के पाँच छः सात आठ नौ दस हर एक क्लास की जो भी इंपॉर्टेंट topic होंगे उसमें ये नहीं कि बिल्कुल पूरा का पूरा रामायण एक तरफ से जो भी ज़रूरी होंगे वो topic सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? दूसरा। कक्षा चार में जो होता है रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उसको परिभाषित कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उच्च क्रमीय चिंतन कौशल पर आधारित प्रश्न खालिस्तान की मांग करता है। हॉट्स ये शब्द जो है ये भी रिपीट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है। किसकी मांग करता है? संकेतों और चित्रों के ज्ञान की, कुछ सीमा तक संज्ञानात्मक प्रयास और ज्ञान की, तथ्यों, नियमों, सूत्रों के ज्ञान, एल्गोरिथम के ज्ञान। तो जो उच्च क्रमीय चिंतन कौशल जो है वो जो हॉट शब्द दिया गया है ये क्या है? इस ये मुख्य रूप से तथ्यों, नियम और सूत्रों के ज्ञान को मांग करता है कि ऐसे जो क्वेश्चन होंगे वो इस पर आधारित होंगे, तथ्यों पर आधारित होंगे, नियमों पर आधारित होंगे, सूत्रों के ज्ञान पर आधार आधारित होंगे, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आंकड़ों के विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उचित रूपात्मक कार्य कौन सा है? वर्ग पहेली, सर्वेक्षण आधारित परियोजना, या फिर प्रश्नोत्तरी, या फिर भूमिका निर्वाह रोल प्ले। तो जब आप गणित की बात करें तो इसमें क्या है, आंकड़े की बात की गई है, ठीक है। काहे कि आंकड़े की बात यदि नहीं की गई होती तो बेशक आपका आंसर होता भूमिका रोल प्ले, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आंकड़ों के विश्लेषण की बात की गई है तो इसका सही जवाब होगा कौन सा? दूसरा, सर्वेक्षण आधारित परियोजना। यहाँ पर स्पष्ट है आंकड़ों के बारे में पूछा गया ना, इसीलिए ये आंसर आपका सर्वेक्षण आधारित है। लेकिन यदि आंकड़ों का विश्लेषण नहीं होता, कोई सा भी समझ होता, आकलन होता, तो वहाँ पर भूमिका निर्वाह रोल प्ले ही आंसर होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा है? दूसरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विद्यार्थियों से ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोणों के मध्य संबंध स्थापित करने के लिए कहा जाता है। वे कई आकृतियाँ खींचते हैं, कोणों को मापते हैं और यह देखते हैं कि ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण समान है, अनौपचारिक निगमन स्तर पर है या फिर निगमन स्तर पर है या फिर चक्षुषीकरण के स्तर पर है या फिर विश्लेषणात्मक स्तर पर है। तो आप ज़रा सोचिए, जब चक्षुषीकरण की बात की जाती है, चक्षुषीकरण ऐसा होता है कि ऐसा देखा जाता है कि छात्र कुछ लंबी चीज़ें होती हैं तो उनको अलग कर देते हैं, गोल चीज़ होती हैं उन, उनको अलग कर देते हैं। इस प्रकार से जब विवरण होता है वो क्या हो जाता है, चक्षुषीकरण स्तर पर होता है। लेकिन जब इतना सब कुछ वो कर सकते हैं, कोणों को माप सकते हैं, उसका वर्गीकरण कर सकते हैं, उसकी सम्मुख कोणों का समान है, मतलब उसमें क्या किया उन्होंने, विश्लेषण किया है, उनको मापा है, उनका आकलन किया है। तो इसका सही जवाब कौन सा है, चौथा, विश्लेषणात्मक स्तर पर जो है वो छात्र हैं। इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक में से एक समस्या है, निम्नलिखित समस्या को हल करने के लिए कौन सी गणितीय संक्रिया का प्रयोग किया जाएगा। एक दूध वाला दस दिन में चौदह सौ दस लीटर दूध बेचता है, वह एक दिन में कितने लीटर दूध बेचता है। उपरोक्त सवाल में ब्लूम के संज्ञानात्मक क्षेत्र की किस दक्षता की ओर संकेत किया गया है। ब्लूम के अनुसार आप सब जानते हैं कि संश्लेषण है, ज्ञान है, बोध है या फिर विश्लेषण। तो ब्लूम के अनुसार ये कौन सी अवस्था है या फिर कौन सी संज्ञानात्मक क्षेत्र की अवस्था या फिर दक्षता के बारे में बात की गई है। जब किसी दूध वाले के बारे में बात हो, किसी छात्र के बारे में, दस दिन में वो बेचता है कितना, चौदह सौ दस लीटर बेचता है, ठीक है, तो वह एक दिन में कितना बेचेगा। इस तरीके के भाग की भाग भाग कर सकता है, गुणा कर सकता है, जोड़ कर सकता है, घटाना कर सकता है। इस सवाल को यदि हल करेगा कोई, ठीक है, तो वो जो क्या कहलाएगा, वो जो स्तर होगा, वो तो दक्षता होगी, वो कौन सी होगी, विश्लेषण वाला होगा। कौन सा, विश्लेषण दक्षता की ओर संकेत करता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक बटे तीन के समतुल्य भिन्न लिखा लिखिए। कक्षा चार के शिक्षार्थियों से पूछा गया सवाल खाली स्थान की ओर संकेत करता है, यानी कक्षा चार में एक सवाल पूछा गया है कि एक बटे तीन को समतुल्य भिन्न के रूप में लिखिए। तो यह सवाल सवाल है किस ओर संकेत करता है। उच्च स्तरीय मांग कार्य कार्य क्योंकि संयोजन के बिना सक्रिय संक्रिया पर आधारित है। निम्न स्तरीय मांग कार्य क्योंकि इसमें केवल प्रमाण प्रक्रमणकारी कौशलों की आवश्यकता होती है। निम्न स्तरीय मांग मांग कार्य क्योंकि यह केवल रटने पर आधारित है। उच्च स्तरीय मांग कार्य क्योंकि यह संयोजन के साथ प्रक्रिया पर आधारित है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, थोड़ा सा सोचिए। आप थोड़ा सा सोचेंगे कि क्या बात चल रही है, इसके बारे में क्या बात चल रही है। तो इसमें आप जनरली से देखेंगे कि एक निम्न स्तरीय बात चल रही है कि इसमें सिर्फ आपको इसका समतुल्य भिन्न बनाना है, जो कि बिल्कुल आसानी से आप बना सकते हैं। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, दूसरा, निम्न स्तरीय मांग कार्य क्योंकि इसमें केवल प्रक्रमणकारी कौशलों की आवश्यकता। प्रक्रमणकारी यानी कि समतुल्य भिन्न कैसे बनाते हैं, सिर्फ यही आपको चाहिए, बाकी कुछ नहीं चाहिए। आपको भिन्न का जोड़ आता हो या ना आता हो, गुणा करना आता हो या ना आता हो, घटाना आता हो या ना आता हो, आपको इतना पता होना चाहिए कि इसका समतुल्य भिन्न कैसे बनाते हैं, बस।
तो समतुल्य भिन्न बनाने के लिए आप किसी भी संख्या का गुणा कर दीजिए उसमें अंश और हर में दोनों, तो उसका समतुल्य भिन्न बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका सवाल जो इसका सही जवाब होगा दूसरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैन हिले के ज्यामिति विचार के स्तर के अनुसार पांच स्तर चक्षुषीकरण, विश्लेषण, अनौपचारिक निगमन, औपचारिक निगमन और दृढ़ता। कक्षा तीन के एक बच्चे को छांटने के लिए कुछ बहुभुज दिए गए हैं। वह बहुभुजों की संख्या के आधार पर बहुभुजों की बहुभुजों की बहु वह भुजाओं की संख्या क्या है कि भुजाओं की संख्या के आधार पर बहुभुजों को वर्गीकृत करता है। यह बच्चा वैन हिले के ज्यामितीय विचार के खाली स्थान स्तर पर है। तो देखिए उसने क्या किया, भुजाओं के आधार पर उसको छांट लिया है, ठीक है। तो किस स्तर पर है वो बालक, औपचारिक निगमन स्तर पर, चक्षुषीकरण पर, विश्लेषण स्तर पर या फिर अनौपचारिक निगमन पर। तो कहाँ पर है वो जो बालक है, वो बालक कहाँ पर है? आप इसको थोड़ा सा सोचिए कि जब वो एक बालक है तो वो क्या करता है, जो भुजाओं के आधार पर छांटता है, उसको ये नहीं पता कि ये चतुर्भुज है कि त्रिभुज है, पंचभुज है, उसकी भुजाएं समान हैं या फिर छोटी हैं बड़ी, लेकिन उसने भुजाएं गिन ली हैं कि सभी में चार भुजाएं तो चतुर्भुज कहलाएगा, पांच भुजाएं तो पंचभुज कहलाएगा, तीन भुजाएं तो त्रिभुज कहलाएगा। लेकिन उसको त्रिभुज का ये पता नहीं कि त्रिभुज में समकोण त्रिभुज भी, अधिक कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज भी होता है, तो ये उसको पता नहीं है। तो ये कौन सी अवस्था होगी, वो होगी चक्षुषीकरण की। चक्षुषीकरण सिर्फ आकृति जैसी दिख रही है उसके हिसाब से। यदि छात्र को बोला जाए कि आप ये रिमोट रखा है या फिर बुक रखी हुई है या फिर पेंसिल है, पेन है, तो उनको छांटिए, तो पेन और पेंसिल तो वो एक साइड कर देगा, उसको ये नहीं पता कि पेन अलग होता है पेंसिल अलग होता है, बुक और रजिस्टर सब एक साइड कर देगा। जब वो विश्लेषण करने की उसमें जाएगा तब उसको बुक और रजिस्टर को भी अलग कर देगा, उसको पढ़ने के तरीके को। लेकिन जब वो चक्षुषीकरण में होगा तो एक जैसी दिखने वाली आकृति को अलग कर देगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गणित में मूल्यांकन की क्या एक तकनीक नहीं है? गणित में मूल्यांकन की तकनीक नहीं कौन सी है? प्रेक्षण तकनीक, अनुसूची तकनीक या फिर साक्षात्कार तकनीक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सभी की सभी तकनीक उपयोग की जाती हैं, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? चौथा, इनमें से कोई नहीं। ऐसी कोई नहीं है जो तकनीक नहीं पूछा गया है, तो ये सभी की सभी हैं, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? इनमें से कोई नहीं। विचार विमर्श का महत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विचार विमर्श का महत्व लिखित परीक्षाओं में, मौखिक परीक्षा में, प्रयोगात्मक परीक्षाओं में या फिर ये सभी में। तो विचार विमर्श का जो महत्व होता है वो कहाँ पर होता है? मौखिक परीक्षा में होता है, लिखित में नहीं होता, ना ही प्रयोगात्मक में होता है। प्रयोगात्मक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ, ऑप्शन की दृष्टि से आपको देखना है, मौखिक में होता है लेकिन सभी में नहीं होता, लिखित में तो नहीं होता। बस इसी से आपको याद रखना है कि मौखिक में होता है। छात्रों की शैक्षणिक उपलब्धियों का पता लगाने का सर्वोत्तम उपाय है मापन, मूल्यांकन, लिखित परीक्षा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को क्वेश्चन जो है, जैसे कि यहाँ पर पूछे विचार विमर्श का महत्व, अब आपको पता है कि मौखिक में तो होता है विचार विमर्श का महत्व, लेकिन लिखित में नहीं होता है। लेकिन ऑप्शन में दिया हुआ ये सभी दिया हुआ है, तो ये सभी में करेंगे तो ये भी इसमें शामिल हो जाएगा, जबकि इसमें होता नहीं है, इसलिए इसको आप काट दीजिए। इसके बाद में ये कम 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 परसेंट पर है और ये मौखिक परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा होता है विचार विमर्श का महत्व, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपने दूसरा कर दिया। तो इस प्रकार से क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा ऑप्शन की दृष्टि से भी करना होता है कि किस प्रकार से ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है।
ध्यान रखिएगा इस प्रकार से। छात्रों की शैक्षणिक उपलब्धि का पता लगाने का सर्वोत्तम उपाय कौन सा है? तो कौन सा है? मूल्यांकन जो है छात्रों की उपलब्धियों का जो मुख्य रूप से पता लगाने का सर्वोत्तम उपाय है क्या है? मूल्यांकन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महोदय समरफील्ड ने मूल्यांकन की कितनी मान्यताओं का वर्णन किया है? कितनी मान्यताओं का वर्णन किया है? चार, छः, आठ या फिर दस। तो कितना किया है समरफील्ड महोदय ने? कितना किया है? आठ। कितनी किया है? आठ मान्यताओं का वर्णन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से क्या परियोजना विधि का एक सिद्धांत नहीं है? परियोजना विधि का एक सिद्धांत नहीं है, याद रखिए सिद्धांत नहीं पूछा गया, ठीक है। क्रियाशीलता, वास्तविकता, उपयोगिता या फिर मूल्यांकन। तो जो परियोजना विधि होती है इसका मुख्य रूप से एक जो है परियोजना विधि है, इसका क्या एक सिद्धांत नहीं है? आपको पता होना चाहिए परियोजना विधि यदि आपने देखी होगी तो बिल्कुल इसका आंसर आपके बिल्कुल फटाक से बन गया होगा। तो इसका सही जवाब कौन सा है? मूल्यांकन। मूल्यांकन जो हो परियोजना विधि का एक सिद्धांत है नहीं है, बाकी सभी के सभी क्या है परियोजना विधि में होता है। क्रियाशीलता होती है, वास्तविकता होती है, उपयोगिता होती है। जैसे आप परियोजना विधि के एक न एक सिद्धांत के रूप में एक, एक स्टेप होते हैं, एक पद होते हैं, सोपान होते हैं, लेकिन मूल्यांकन नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम अनुभव की योजना बनाने से पूर्व आवश्यक है कि अनुभव पर्याप्त हो, परिपक्वता के अनुकूल हो, संतोषप्रद हो या फिर और या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब क्या है? उपरोक्त सभी। अधिगम अनुभव की योजना बनाने से पूर्व आवश्यक है कि पर्याप्त अनुभव हो, परिपक्वता के अनुकूल हो, संतोषप्रद हो, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए। सीखने के अनुभव प्रदान करते समय, उद्देश्य का स्पष्टीकरण करते समय, उद्देश्य का स्पष्टीकरण तथा अनुभव प्रदान करने के बाद उपरोक्त सभी स्तरों पर। तो गणित शिक्षण में जो है मूल्यांकन किया जाना चाहिए, कहाँ पर किया जाना चाहिए बताइए? गणित शिक्षण पर जो मूल्यांकन किया जाना चाहिए इन सभी स्तरों पर किया जाना चाहिए। जैसे ही कि आप सिखाते हैं उसके बाद किया जाना चाहिए, स्पष्टीकरण देते हैं तब भी किया जाना चाहिए, स्पष्टीकरण तथा अनुभव प्रदान करने के बाद में भी दिया, दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो उपरोक्त सभी स्तरों पर किया जाना चाहिए, तो इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, मूल्यांकन परिणामों के आधार पर छात्र के संबंध में पूर्ण सार्थकता सतर्कता के साथ भविष्यवाणी की जा सकती है। इस कथन से आप पूर्णतः सहमत हैं, आंशिक रूप से सहमत है, सहमत नहीं है, कुछ कहा नहीं जा सकता। ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स से कमेंट करना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। बाकी एक क्वेश्चन और है, इसका लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है। इसका कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, एक अध्यापक अपनी कक्षा में छात्रों को त्रिभुजों की रचना संबंधी प्रश्न हल करवाता है, वह कक्षा में किस क्षेत्र से संबंधित शिक्षण कर रहा है? क्या करवा रहा है? त्रिभुजों की रचना संबंधी प्रश्न हल करवा रहा है। तो मापन संबंधी, मूल्यांकन संबंधी, अधिगम संबंधी या फिर संख्या विधि संबंधी। तो किस प्रकार के क्वेश्चन करवा रहा है वो, या फिर किस प्रकार के प्रश्न हल करवा रहा है, किस प्रकार के हल करवा रहा है?
पहला मापन संबंधी कैसे करवा रहा है, मापन संबंधी प्रश्न हल, हल करवा रहा है, तो पहला इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें और अपनी तैयारी बनाए रखिए। चाहे सीटेट की बात करो, चाहे MPTET की, चाहे KVS की, चाहे एनवीएस की, हर एक परीक्षा की दृष्टि से 2021 में जो है परीक्षा होने वाली है, कोई डाउट नहीं कि 2021 में परीक्षा ना हो, ठीक है। तो जनवरी से स्टार्ट हो रहा सीजन, जनवरी में आपका MPTET स्टार्ट होने वाला है, अभी एमपी पुलिस की भर्ती निकल चुकी, उसका ही फॉर्म जल्दी भरे जाएंगे। तो आप अपनी तैयारी बनाए रखिए। बाकी दुनियादारी क्या कर रही है, आप दुनिया से मत देखिए, आप कम से कम चार से छः घंटे, चार से छः घंटे डेली अपनी तैयारी कीजिए। इतना यदि आप डेली तैयारी बनाए रखते हैं तो आपको काफ़ी समय मिला, पहले से भी आपने बहुत कुछ तैयारी की, की रख, कर रखी है, तो आपका जो एग्ज़ाम है वो वन ट्वेंटी प्लस बिल्कुल नंबर आएंगे ही आएंगे, ठीक है। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।